यह वीडियो RKC steno page का सुन रहे हैं। Three two one start.
हमारे शास्त्रकारों ने काल को अनंत बताया है। उसका न आदि है और न अंत। काल अथाह सागर है जिसका कोई कूल किनारा नहीं। इस अथाह सागर में सृष्टि के समस्त प्राणी तैरते रहते हैं और जब तैरते तैरते थक जाते हैं तो काल के अंतराल में सदा के लिए विलीन हो जाते हैं। मनुष्य सृष्टि का सबसे बुद्धिमान प्राणी है। उसने अपनी कल्पना के सहारे काल के असीम सागर पर कुछ रेखाएं खींचने का प्रयास किया। उसने पल, रात दिन और शताब्दियों का आविष्कार किया। वह इन्हें अपनी जीवन यात्रा के विश्राम स्थल मानता है। एक मंजिल पर पहुंचता है तो थोड़ी सांस लेता है और आगे के सफर पर चल पड़ता है। काल की ही तरह उसकी यह यात्रा भी अनंत है। मनुष्य की कल्पना का एक वर्ष पूरा हुआ। सन उन्नीस सौ चौवन का वर्ष काल के अनंत गर्भ में समा गया। काल ने उसके चेहरे पर पर्दा डाल दिया। उसकी पृष्ठभूमि पर मनुष्य ने जो कुछ भला या बुरा किया उसका वर्णन इतिहास के रूखे पृष्ठों पर तो पढ़ा जा सकेगा, किंतु उसके सजीव दर्शन अब संभव न होंगे। अब नए वर्ष पर से पर्दा उठ रहा है। आज नए वर्ष का नया प्रभाव उदित हुआ है। अब नाटक के कौन कौन से अंक प्रदर्शित होंगे, यह निश्चय पूर्वक कोई नहीं कह सकता, किंतु मानव कल्पनाशील है, वह भविष्य के अंधेरे में भी झांकने की कोशिश करता है। उसकी अनंत यात्रा का कुछ न कुछ लक्ष्य अवश्य है। वह किसी प्रिय वस्तु की तलाश में ही भटक रहा है। आखिर उसकी वह प्रिय वस्तु कौन सी है? शांति ही उसकी वह प्रिय वस्तु है। कलह, संघर्ष और रक्तपात से ही वह शीघ्र ही उब उठता है। तब शांति की उसकी चाह और भी तीव्रतर हो उठती है। वह आगे बढ़ना चाहता है, ऊंचे से ऊंचा उठना चाहता है और यह शांति के बिना संभव नहीं हो सकता।